नमस्कार दोस्तों स्वागर्थ करता हूँ आप सभी को टेकिराच यूटूब चैनल पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप अपने ओपो एफवान या फिर किसी भी ओपो मुबाइल में इनसफिशेंट स्टोरेज प्रॉब्लेम को कैसे आप हमारे हम कम एप्लिकेशन चलाने के बाउजूद भी जो है हमारा स्टोरेज यहां पर फूल दिखाता है तो कैसे आप अन्वांटेट इस पैसे को अन्वांटेट जगे को आप खाली कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा यह देखने के बाद दोस्तों आप अपने स्टोरेज को 90% आफ सेफ कर सकेंगे ठीक है तो दोस्तों चली बिना देर के वे शुरू करते शुरू करने से पहले आपको बता दू कि दोस्तों यह दे आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी सब्सक्राइब कर दिजे साथी साथ बेल फाइल फिक्सर एन रिमूबर ठीक है अभी क्या होता है कि दोस्तों हम अपने मोबाइल में जो है हमें पता भी नहीं चलता है और हमारे मोबाइल के इंब्यूर्ड सौफिर से ही क्या होता है कि कभी-कभी बहुत सारे डुब्लिकेट फाइल क्रियेट हो जाता है हमने फोट करना है ठीक है अब भी दोस्तों यह application के जरीए से भी कैसे fix करना है बताऊंगा आगे और भी दो तरीका बताऊंगा कैसे आप storage problem को fix कर सकते हैं वीडियो के साथ बने रहीएगा तो दोस्तों यहां पे आपको क्या करना है simply आपको यहां पे चलिए मैं back आता हूं यहां पे और अब दोस्तों यहां पे देखिएगा कितना सारा duplicate file पड़ा हुआ है मेरे यहां पे आप देख सकती हूं ठीक है अब देखिए यहां पे 180 file पड़ा हुआ duplicate आप सोचके देखिए एक file यदि 10 MB का रहेगा तो आप सोचके देखिए यहां पे 180 file कितना होगा 1.8 GB का आपके तो दोस्तों यह था आपका एक उपाई जिसके मदद से आप duplicate file जो है वो delete कर सकते हैं अभी दूसरा तरीका क्या है कि दोस्तों आपको अपने mobile के settings पे जाना है और इसके बाद में दोस्तों यहां पे आपको application manager पे आपको जाना है हर mobile में अलग-अलग show होता है आपके mobile में शायद show करें apps या फिर application या फिर application manager जो भी application के अंदर आपको जाना है अभी क्या होता है कि दोस्तों हम जितने भी बड़े बड़े application चलाते है heavy application जैसे कि हो गया facebook, twitter, instagram, whatsapp हो गया इसमें क्या होता है कि दोस्तों हमारा जो है data जो है हम search करते है login वगएरा करते तो वो सारा details save होके रहता है ठीक है हमारा यहाँ पर inbuilt memory के अंदर तो उसी के वज़े से हमारा जो है space बहुत ही कम हो जाता है अभी suppose कि मैंने facebook को open किया यहाँ पर app अभी यहाँ पर storage usage में में चला गया तो आप देख सकती कि 417 total यहाँ पर MBA मतलब लेके रखा है ठीक है अभी इस से हटाने के लिए आपको क्या करना है clear data पर क्लिक करना है और उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको clear कर देना है अभी clear करने के बाद में क्या होगा कि दोस्तों आप देख सकते 129 पर आ चुका है ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर कम से कम 300 MB आपका बच चुका है तो यह करने के ब बाद भी आपका स्टोरेज जो ही वो कम नहीं हो रहा है तब आपको अपना मुबाइल लास्ट ऑप्शन यह है कि आप अपना मुबाइल को रिसेट कर सकते हैं रिसेट करने के बाद में क्या होगा कि जितना भी एप्लिकेशन का डाटा यूसेज वगरा है वो सारा खतम हो जाएगा तो खतम होने के वज़े से आप रिय एप्लिकेशन इंस्टॉल करेगे तब आपका स्टोरेज काफी आपके पास बच जाएगा तो यह तीन उपाय था द